My dear students and friends, Welcome back to my tube channel. Friends, आज की topic की बात करते हैं Active and Pacey Wives of which Friends, इसके pattern first की मात करचुके हैं, which का pattern first की मात करचुके हैं and today हम बात करते हैं pattern next की Friends, इसका जो pattern next है इसमें हम जब Pacey Wives बनाते हैं By आप सुरुवाद में भी कर सकते हैं and by को आप last में भी कर सकते हैं अब friends इसको दोनों तरीके से बना सकते हैं so focus here friends यहाँ पर मैंने काफी सारे examples लिखे हुए है your first example which teacher taught you friends यहाँ पर क्या लिखा है taught taught किसमें होता है past independence में and past independence का हमारा active wise होता है and passive wise में जब change करते हैं हमें यूज करना होता है was and were next क्या है which student learns lesson अब यहाँ पर क्या है लंस अब यहाँ पर sries लिखा हुआ है it means यह हमारा sentence है present independence का next which man helped them अब यहाँ पर क्या है which teacher taught you अब यहाँ पर taught है सबसे पहले हमें by which कर देना होगा यह जहां लिका मैं आपको ट्रिक बता दे रहा हूं by which teacher by which student by which man by which son and by which businessman this is pattern first आप by को पीछे भी कर सकते हो वो भी पैटन आभी आपको मैं बताता हूं इसके लिए वीडियो के लाश्ट तक बने रहे हैं कि विच टीचर टॉट यू सबसे पहले मैंने किया by by which teacher अब यहाँ पर यू है अभी यहाँ पर यू है यू को यहाँ पर लेके आएंगे यू प्लूरल है एंड इसके साथ लगाते हैं वर बाई विच टीचर वर यू अब इसको तलफां सेम रहेगा कि टाट एंड लास्ट में को समा बाई विच टीचर वर यू टॉट को सबसे पहले हमने क्या कर दिया वाई विचो में स्टूडेंट अब फेंट्स alcohol लगाएंगी इन चितने भी सेंटेंस में हमें सेहां फिल प्लू लगाना होगा हमें यहां पर अब्जट देखना होगा यहां का अब्लेक्त क्या है इसमें क्या है यू है इसमें लेजन है object देखना होगे, यहां का object क्या है, इसमें क्या है, U है, इसमें lesson है, अब यह lesson है, singular है हमने क्या करती है, is you, is you, lesson, इसकी बाद में क्या है, learn का थर्फार्म हो जाएगा, learn, अब आप कहेंगे, बाहिवालो तो बता हैं, कि बाई लास्ट में कैसे लगाना होता है यस अब बाई वाला देख लिए पहले वाले कोशन को ही मैं बता देता हूं कि बाई लास्ट में कैसे लगाना है अब इसको कैसे करोगे which teacher were you taught last में by कर देना है अब इसमें भी शीख सकते हो यहां पर by शुरुवात में है हमें यहां पर शुरुवात में न करके हमें यहां लास्ट में कर देना होगा तो क्या हो जाएगे मेरा which teacher were you taught by by को शुरुवात में लगा देते हैं तो भी correct है एंड लास्ट में लगाएंगे तो भी करेक्ट है अब सेम इसमें भी हो जाएगा अब हम कोशन थर्ड की बात करते हैं विच मैन हेल्पट दिम अब यहां पर पहले लगाओ बाई यह बात में लगाओ बाई नो प्राप्लम मैंने कर दिया बाई विच मैन सेंटेंस पास्ट का है देम का कनवर्जन दे हो जाएगा दे प्लियूरल होता है यूज करेंगे वर बाई विच मैन वर दे इसका तलफाम है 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 एंड को समक एड़ लास्टा पसंटेंस नेक्स विच संसर्प्स हिस गुरू अभी हाँ पी सर्थ से प्रजेंट इपिटेंश है एंड जो इसका हमें पैस्वेश बनाना होगा हमें क्या हुच करना होगा एजम आग अग अकॉर्डिंट ओ अब्जेक्ट विच संसर्प अब यहां फर ऑफ्यार है और विशन में लेख़न कती है अब किहांगे अथ। are his gurus served by question last which businessman helps the countryman अब यहाँ पर सबसे पर ले क्या करोगे by which by which businessman by which businessman अब यहाँ पर countryman countryman तो plural है अब जब यहाँ plural है यहाँ मेरा question किस में है हमें यूज करना होगा and your object is plural and with plural we have to use are मुझे यहाँ करना होगा are the countryman by which businessman are the countryman help cattle farm helped and customer friends आज का सेशन अच्छा लगा हो so please subscribe our YouTube channel and ऐसे ही interesting videos को देखने के लिए हमारे साथ जुड़ रहें on